गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पाठ पाँच कंटकेन कंटकम पढ़ेंगे, जिसका अर्थ है कांटे से ही कांटा दूर किया जाता है। आसीत् कश्चित् चंचलो नाम व्याधा। पक्षी मृगादीनां ग्रहणे स स्वयं जीविकां निर्वहति। स्म। एकदा सा वने जालं विस्तीर्य गृहम् आगतवान्। अन्यस्मिन् दिवसे प्रातःकाले यदा चञ्चलः वनं गतवान् तदा सः दृष्टवान् यत् तेन विस्तारिते जाले दुर्भाग्येन एकः व्याघ्रः बद्धः आसीत्। सोचितवान् व्याघ्रः मां खादिष्यति, अतः पलायनं करणीयम्। व्याघ्रः न्यवेदयत् भो मानव, कल्याणं भवतु ते। यदि त्वं मां मोचयिष्यसि तर्हि अहं त्वां न हनिष्यामि। कोई चंचल नाम वाला शिकारी था। पक्षियों व पशुओं को पकड़ने से वह अपनी जीविका चलाता था। एक बार वह जंगल में जाल फैलाकर घर लौट आया। दूसरे दिन सुबह जब चंचल वन में गया तब उसने देखा कि उसके द्वारा फैलाए गए जाल में दुर्भाग्य से एक बाघ बंधा था। उसने सोचा, बाघ मुझे खा जाएगा, इसलिए भाग जाना चाहिए। बाघ ने निवेदन किया, हे मानव, तुम्हारा कल्याण हो, यदि तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें नहीं मारूँगा। तदा सा व्याधः व्याघ्रः जालात् बहिः निस्सारयत्। व्याघ्रः क्लान्तः आसीत्। सो वदतु, भो मानव, पिपासु अहं। नद्याः जलमानय मम पिपासां शमय। व्याघ्रः जलं पीत्वा पुनः व्याधमवदत्, शान्ता मे पिपासा। सम्प्राप्तं बुभुक्षितुम् इदानीम् अहं त्वां खादिष्यामि। चञ्चलः उक्तवान्, अहं तव कृते धर्मम् आचरितवान्। त्वया मिथ्या भणितं, त्वं मां खादितुम् इच्छसि। व्याघ्रः अवदत्, अरे मूर्ख, क्षुधार्तः किमपि अकार्यं न भवति, सर्वं स्वार्थसम्मिते। तब उस शिकारी ने बाघ को जाल से बाहर निकाल दिया। बाघ थका हुआ था। वह बोला, हे मानव, मैं प्यासा हूँ, नदी के से जल लाकर मेरी प्यास बुझा दो। अब मैं तुम्हें प्यास बुझा दो। बाघ जल पीकर फिर शिकारी से बोला, मेरी प्यास बुझ गई है, अब मैं भूखा हूँ, अब मैं तुम्हें खाऊँगा। चंचल ने कहा, मैंने तुम्हारे लिए धर्म का आचरण किया है, तुमने झूठ बोला है, तुम मुझे खाना चाहते हो। बाघ ने कहा, अरे मूर्ख, भूखे के लिए कुछ भी अनुचित नहीं होता।
चंचला नदीजलम् अपृच्छत्। नदीजलम् अवदत्, एवमेव भवति जनाः मयि स्नानं कुर्वन्ति, वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति तथा च मलमूत्रादिकं विसृज्य निवर्तन्ते। वस्तुतः सर्वे स्वार्थं समीहते। चंचला वृक्षम् उपगम्य अपृच्छत्। वृक्षः अवदत्, मानवाः अस्माकं छायां विहरन्ति, अस्माकं फलानि खादन्ति, पुनः कुठारैः प्रहृत्य अस्मभ्यं सर्वदा कष्टं ददति, यत्र कुत्रापि छेदनं कुर्वन्ति, सर्वे स्वार्थं समीहते। चंचल ने नदी के जल से पूछा। नदी के जल ने कहा, ऐसा ही होता है। लोग मुझमें स्नान करते हैं, कपड़े धोते हैं और मलमूत्र आदि भी छोड़कर चले जाते हैं। वास्तव में सब अपना स्वार्थ चाहते हैं। चंचल ने वृक्ष के पास जाकर पूछा। वृक्ष बोला, मानव हमारी छाया में विश्राम करते हैं, हमारे फल खाते हैं, फिर भी कुल्हाड़ियों से प्रहार करके हमें हमेशा कष्ट देते हैं, जहाँ कहीं भी काटते हैं, अतः सभी स्वार्थ चाहते हैं। समीपे एके लोमशिका बदरीगुल्मानां पृष्ठे निलीना एतां वार्ता शृणोति स्म। सा सहसा चञ्चलं श्रुत्वा कथयति, का वार्ता? माम् अपि विज्ञापय। सा अवदत्, अहे मातृस्व सा अवसरे त्वा समागतवती। मया अस्य व्याघ्रस्य प्राण रक्षिता, परम् एषः मामेव खादितुम् इच्छति। तदनन्तरं सा लोमशिकायै निखिलां कथां न्यवेदयत्। पास में एक लोमड़ी बेर के झाड़ के पीछे छिपी हुई यह बात सुन रही थी। वह अचानक चंचल के पास आकर कहती है, क्या बात है, मुझे भी बताओ। वह बोला, अरे मौसी, तुम सही मौके पर आई हो। मैंने इस बाघ के प्राण बचाए, परंतु यह मुझे ही खाना चाहता है। इसके बाद उसने लोमड़ी को सारी कथा बताई। लोमशिका चंचलम अकथयत्, बाढं त्वं जल जालं प्रसारय। पुनः सा व्याघ्रम् अवदत्, केन प्रकारेण त्वम् एतस्मिन् जाले बद्धा इति अहं प्रत्यक्षं द्रष्टुमिच्छामि। व्याघ्रः तद् वृत्तान्तं प्रदर्शयितुं तस्मिन् जाले प्राविशत्। लोमशिका पुनः अकथयत्, सम्प्रति पुनः पुनः कूर्दनं कृत्वा दर्शय। सा तथैव समाचरत्। अनवरतं कूर्दनेन सः श्रान्तः अभवत्। जाले बद्धः सः व्याघ्रः क्लान्तः सन् निःसहायो भूत्वा तत्र अपतत प्राणभिक्षां च अयाचत। लोमशिका व्याघ्रम अवदत् सत्यं त्वया भणितं सर्व स्वार्थ समीहते। लोमड़ी ने चंचल से कहा, ठीक है, तुम जाल फैलाओ। फिर उसने बाघ से कहा, किस तरह तुम इस जाल में बंधे, यह मैं प्रत्यक्ष देखना चाहती हूँ। बाघ वह घटना दिखाने के लिए उस जाल में घुस गया। लोमड़ी ने फिर कहा, अब बार बार कूद कर दिखाओ। उसने वैसा ही किया। जाल में बंधा हुआ वह बाघ थक कर असहाय होकर वहीं गिर पड़ा और प्राणों की भीख मांगने लगा। लोमड़ी ने बाघ से कहा, तूने सही कहा था, सब अपना स्वार्थ चाहते हैं। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि संकट में हमें चतुराई और समझदारी से काम करना चाहिए। संकट में हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि समझदारी से ही हम किसी भी मुसीबत से बाहर निकल सकते हैं। चलिए इस पाठ के शब्दार्थ पढ़ते हैं। स्वयाम शिकारी, व्याध है शिकारी, स्वयं स्वयं को, दुर्भाग्यतः दुर्भाग्य से, बधा बंधा हुआ, पलायनम पलायन करना, नैवेदिते निवेदन किया, मोचयसि मुक्त करेंगे, निरसारते निकाला, क्लांत है थका हुआ, पिपाशु प्यासा, समय शांत, बुभुक्षिता भूखा, भणितम कहा, प्रक्षालयन्ते धोते हैं, विसृज्य छोड़कर, निवर्तन्ते चले जाते हैं, उपगम्य पास जाकर, विरमन्ति विश्राम करते हैं, कुठारे कुल्हाड़ियों से, प्रहत्य प्रहार करके, छेदनम काटना, लोमशिका लोमड़ी, निलीना छुपी हुई, उपसृत्य समीप जाकर, मातृश्वासा हे मौसी, समागतवती पधारी, निखिलाम संपूर्ण या पूरी, बाढ़म ठीक है अच्छा, प्रत्यक्षम अपने समक्ष।